हेलो दोस्तों, welcome to my channel. देखिए, मैं आज tilkeladdu बनाने जा रही हूँ, क्योंकि sakranti आ रही है तो मुझको tilkeladdu बनाने। तो मैंने तिल को लिया, आधा किलो तिल लिए, धो करके साफ करके तिल रखे सुखा करके, और आधा किलो गुड़ लिया है। तो जितना तिल होता है उतना ही गुड़ लेना चाहिए, बराबर बराबर की मात्रा होनी चाहिए। तो अब मैं तिल को कढ़ाई में डाल करके तिल भूनूंगी। देखिए, तिल को धीमी धीमी आंच में भूनना है। तिल जब भुनने लगेगा तो चिटकने लगेगा थोड़ा सा। तिल अच्छे से भुन जाए और खुशबू आने लगेगी तो तिल को धीमी आंच में ऐसे ही भूनना है। तिल को धीमी धीमी आंच में भुनने लगेगा। तिल अच्छा भुन जाएगा गरम तो बहुत ही बिल्कुल बाजार जैसे लड्डू बढ़िया बनते हैं। देखिए, तिल हमारा भुन गया है। देखिए, इसमें से आवाज़ आने लगी, छिटकने लगा है तिल और अच्छे से गर्म भी हो गया है। ज़्यादा नहीं भून लेंगे ना तो कड़वा सा जाता है। धीमी आंच में बिल्कुल अच्छे से तिल हमारा खूब अच्छा भुन गया है। अब मैं तिल को बाहर निकाल लूँगी और इसमें गुड़ की चाशनी बनाऊंगी। देखिए, तिल अच्छा सा भुन गया है, उसको पलट लेंगे। हाँ, क्योंकि घर के लड्डू तिल के खाने से ये अच्छा है कि बाहर के लड्डू लाइए वो खिसखिसाते हैं, तो अपने घर में तिल धो करके साफ करके घर में ही लड्डू बनाइए तो बहुत ही अच्छे बनते हैं। देखिए, तिल हमारा भुन गया, मैं गैस को बंद कर दूंगी और तिल पलट लूंगी। देखिए, वापस वही कढ़ाई मैंने फिर रख दी और थोड़ा सा घी डाला, थोड़ा सा नीचे घी डाल दिया। अब इसमें गुड़ डालेंगे। अब इसमें अपना टूटा हुआ महीन महीन टुकड़े गुड़ के इसमें डालेंगे। चाशनी पकने लगी। केवल बिल्कुल एक एक बड़ा चम्मच गुड़ डालने के बाद एक बड़ा चम्मच पानी डाला है और उसके बाद उसके बाद चाशनी हमारी पकती रहेगी और चाशनी अच्छे से पक जाएगी, बिल्कुल गोली बन। देखिए, चाशनी हमारी पक रही है और चाशनी इतनी पक जाएगी कि इसको पानी में डाल करके देखेंगे, जब गोली बनने लगेंगी, ये पानी में डाल के देखेंगे गोलियां बनने लगेंगी। देखिए, अभी नहीं बनी, अभी हल्की बननी शुरू हुई है, बिल्कुल टाइट गोली जो बनने लगेगी तब हम अपने चाशनी को उतारे में लाएंगे। देखिए, हमारी चाशनी पक गई है। देखिए, पानी में डालने के बाद देखिए गोली बनने लगी, बिल्कुल टॉफ़ी की तरह गोली बनने लगी। ये देखिए, जिस तरह से ये एकदम गोली बनने लगे तो समझ लीजिए हमारी चाशनी बिल्कुल रेडी हो गई। ये देखिए बिल्कुल। अब इसमें हम तिल को डाल देंगे, तिल डाल के मिला लेंगे, तिल डाल करके गुड़ में बराबर मिला लेंगे। ये देखिए, बिल्कुल हमारा तिल और गुड़ आपस में मिल गया है। और हाथों में हल्का सा घी लगा के थोड़ा सा ठंडा होने लगे और आप आराम से लड्डू बना लेंगे। अभी मैं आपको इसके लड्डू बना के दिखाती हूँ। थोड़ा सा ठंडा हो तब मैं, क्योंकि अभी हाथों में एकदम चिपक जाएगा, बहुत गर्म है एकदम। तो ये देखिए, तिल और गुड़ हमारा आपस में खूब अच्छे से मिल गया है।
ये देखिए हाँ, ये देखिए हमारा अब थोड़ा सा ठंडा होने लगे और मैं इस हाथों में अपने दोनों हाथों में हल्का सा घी लगा करके और लड्डू बनाना शुरू कर दूँगी। देखिए हमने हाथों में घी लगा लिया है और देखिए लड्डू हमारे खूब अच्छे से बनने लगे हैं। आप जैसा जितना बड़ा साइज़ चाहे उस हिसाब से लड्डू आप बना लीजिए। देखिए हमारे लड्डू बनने लगे हैं। अब मैं बना बना के लड्डू रख लूँगी और ये देखिए आप, ये लड्डू हमारे बनने लगे हैं।
देखिए हमारे लड्डू बन के तैयार हो गए हैं। यदि आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करिएगा। Thank you. फिर मिलते हैं नई रेसिपी के साथ।